Hello friends, welcome to Priya's lovely kitchen. आज हम बनाएँगे हेल्दी स्प्राउटेड मूंग का डोसा, यानी कि अंकुरित मूंग का डोसा। ये खाने के लिए जितना टेस्टी है उतना ही हेल्दी है और इसे फर्मेंट करने की भी ज़रूरत नहीं है। बैटर बना के आप इसे जल्दी से बना सकते हो, सिर्फ अंकुरित मूंग होने चाहिए। आप इसे चाहिए तो ब्रेकफास्ट के लिए बना सकते हो, लंच के लिए या डिनर के लिए। और इसके साथ बनाएँगे ड्राई नारियल की चटनी, यानी कि dry coconut की चटनी। तो चलिए देखते हैं स्प्राउटेड मूंग का डोसा और dry coconut की चटनी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। डोसा बनाने के लिए इधर मैंने डेढ़ कप स्प्राउटेड मूंग्स लिए हैं, यानी कि अंकुरित मूंग। इसे बहुत अच्छी तरह से अंकुराए हैं। इसे मैंने दो दिन अंकुरित करने के लिए रखा था। और उसके साथ हमें चाहिए आधा कप चावल। इधर मैंने इडली राइस लिया है, आप कौन सा भी राइस ले सकते हो। और चावल को एक घंटा पहले पानी में भिगो के रखा था, इसमें से मैंने पूरा पानी निकाला है। बैटर बनाने के लिए इसे एक ग्राइंडर जार में डालेंगे। एक ग्राइंडर जार ली है, इसमें मैं डालूँगी अंकुरित मूंग और इसके साथ चावल। चावल को मैंने सिर्फ एक घंटा भिगो के रखा था, आप चाहे तो दो घंटा भी रख सकते हैं। थोड़ा पानी डाल के इसके एकदम स्मूथ पेस्ट बनानी है। जैसे हम डोसा के लिए बैटर बनाते हैं, सेम उसी तरह से ही ये बैटर बनना चाहिए। तो ये बैटर बनके तैयार है, इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये बैटर बनके तैयार है। इसे ज़्यादा पतला भी मत बनाइए और ज़्यादा गाढ़ा भी मत रखिए। अब मैं इसमें डालूंगी टेस्ट के लिए नमक। तकरीबन मैंने आधा चम्मच नमक डाला है। नमक को अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसे हम फर्मेंट नहीं करेंगे, तो इसीलिए मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच दही। दही को मिक्स करेंगे। ये बैटर बनके तैयार है। दस मिनट के लिए इसे साइड में रखेंगे, तब तक हम coconut chutney बनाएंगे। गलती से डोसा बैटर पतला बना तो इसमें एक चम्मच बेसन ऐड कीजिए। coconut chutney बनाने के लिए इधर मैंने एक ग्राइंडर जार ली है, इसमें डालेंगे दो चम्मच डेसिकेटेड dry coconut, एक चम्मच रोस्टेड चना, एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च, आधा चम्मच चीनी और टेस्ट के लिए नमक। इसे सबसे पहले हम ऐसे ही पीसेंगे। तो ये पाउडर बनके तैयार है। अब मैं इसमें डालूंगी पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एकदम स्मूथ पीसना है। जैसे हम आ, फ्रेश नारियल की चटनी बनाते हैं, सेम इसी तरह से ही बनाना है। ये भी चटनी खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं ये चटनी बनके तैयार है, कितनी अच्छी तरह से स्मूथ बन गई है। और इसे तड़का देंगे।
तड़का लगाने के लिए गैस के ऊपर मैंने तड़का पैन रखा है। इसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दीजिए। तेल गर्म हुआ है। आधा चम्मच सरसों डालेंगे। आधा चम्मच जीरा। जीरा सरसों चटकने लगी है। गैस को करेंगे बंद। थोड़ा हींग डालेंगे। मैंने दो सूखी लाल मिर्च डाली है और थोड़े करी पत्ते। और एक गर्मा गर्म तड़का हम चटनी के ऊपर डाल के तुरंत ही इसे मिक्स करेंगे। तो ये हमारे dry coconut की बहुत ही टेस्टी चटनी बनके तैयार है। तो चलिए डोसा बनाना स्टार्ट करेंगे। गैस के ऊपर मैंने डोसा पैन रखा है। इसमें दो बूंद तेल के डालेंगे और टिश्यू पेपर की मदद से इसे वाइप करना है, यानी कि डोसा पैन को सीजन करना है। डोसा पैन अच्छी तरह से गर्म हुआ है। ऊपर से थोड़ा पानी छिड़क देंगे और टिश्यू पेपर की मदद से इसे पोंछना है। गैस को एकदम लो करना है और एक टेबल स्पून या दो टेबल स्पून बैटर लेके इसी तरह से बीच में डाल के राउंड शेप में घुमाना है, जैसे डोसे जैसा इसका शेप देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसी तरह से बनाया है और ऊपर से थोड़ा तेल छोड़ देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी और ऊपर से थोड़ी सी गोल्डन सीटी आने तक सीखना है। ये भी डोसा खाने के लिए बहुत टेस्टी लगता है और उतना ही क्रिस्पी बनता है। तो आप देख सकते हैं डोसा अच्छी तरह से सीख गया है। ऊपर से थोड़ी सी ब्राउन सीटी दिखने लगी है। जिस साइड से डोसा नहीं पका है उस साइड से पैन को थोड़ा घुमा लीजिए और पैन को इसी तरह से टर्न करते करते इसे पका लीजिए। तो ये डोसा बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से क्रिस्पी डोसा बनके तैयार है। दूसरा डोसा बनाते समय सेम वही प्रोसेस करना है। पैन के ऊपर थोड़ा पानी छिड़क दे, पानी को पोंछ लीजिए, यानी कि जो हमारा पैन गर्म हुआ है उसका टेम्परेचर थोड़ा कम कीजिए। जितना डोसा पैन पे अच्छी तरह से चिपकेगा उतना ही डोसा आपका अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने दूसरा भी डोसा बनाया है। तो इसके ऊपर भी मैंने थोड़ा तेल डाला है। आप चाहिए तेल नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए, ऐसे भी बिना तेल से भी ये डोसा निकलता है, बहुत अच्छा बनता है। तो आप देख सकते हैं ये भी डोसा कितनी अच्छी तरह से ऊपर से भी सीख गया है और नीचे से भी, ऊपर से थोड़ी ब्राउन सीटी आने लगी है। तो चलिए इस डोसा को मैं निकालूंगी।
तो हमारा स्प्राउटेड मूंग का High Protein Healthy Dosa बनके तैयार है विथ coconut chutney के साथ। जरूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, आई होप आपको पसंद आएगी। अगर मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो LIKE, SHARE और SUBSCRIBE करना मत भूले। तो चलिए फिर हम मिलते हैं इसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day, take care.